हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका आपके अपने चैनल HOME TUITION पे। दोस्तों, पुलिस भर्ती का इंतजार कर रहे लाखों युवाओं के लिए बड़ी खुशखबरी है। जी हाँ दोस्तों, Punjab Police में 10,000 प्लस पदों पर भर्ती आने वाली है। कांस्टेबल, सब इंस्पेक्टर और एएसआई के पदों पर 2022 की बम्पर वैकेंसियां आने वाली है। जी हाँ दोस्तों, और ये हम केवल अंदाजे के आधार पर आपको नहीं बता रहे, ऑफिशियल लेटर के आधार पर आपको बता रहे हैं। Punjab Police में 10,000 पद कांस्टेबल के आने वाले हैं। क्या है इसकी detail, age criteria, education qualification, selection process क्या रहेगा, अगर आप जानना चाहते हैं तो वीडियो को ध्यान से पूरा देखिए। दोस्तों, अगर आप इस चैनल पर नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए और किसी प्रकार की latest news, update, result, PDF, notification को पाने के लिए हमें Telegram Channel पे ज्वाइन करें, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। आइए बात कर लेते हैं Punjab Police रिक्रूटमेंट 2022 के बारे में। तो दोस्तों, पंजाब स्टाफ सिलेक्शन कमीशन ने अभी भी लेटर जारी किया है, जिसमें बहुत सारी वैकेंसियां जो दो, 2022 में आने वाली है उनका शेड्यूल जारी किया गया है कि कौन-कौन सी भर्तियां आने वाली हैं और कौन सी एजेंसी इन भर्तीज को कंडक्ट करवाने वाली है। दोस्तों, तो इस पूरे के पूरे शेड्यूल में पॉइंट नंबर 10 पे, हाँ जी, पॉइंट नंबर 10 पे 10वें नंबर पॉइंट पे लिखा है दोस्तों होम अफेयर। आप सभी जानते हैं कि पुलिस विभाग है वो गृह मंत्रालय के अधीन आता है, ठीक है। तो होम अफेयर एंड जस्टिस, इस डिपार्टमेंट में ग्रुप ए, ग्रुप बी और ग्रुप सी टोटल जो पोस्ट है दोस्तों कुल मिलाकर होम अफेयर की वो 10,475 के आसपास रहने वाली हैं, ठीक है दोस्तों। लेकिन यहां पे हम बात करने वाले हैं कांस्टेबलों के पदर, पदों पर दोस्तों। तो कांस्टेबलों के पदों पर दोस्तों कुल मिलाकर 10,314 वैकेंसियां आने वाली हैं। हाँ जी, Punjab Police Constable 2022 में टोटल वैकेंसियां 10,314 रहेंगी। और दोस्तों, इस भर्ती को कंडक्ट करवाने वाली जो एजेंसी है वो है जी टीसीएस। इस भर्ती को टीसीएस कंडक्ट करवाएगी दोस्तों। जो भी इसका रिटन एग्जाम होगा वो टीसीएस करवाने वाली है, ठीक है। बात कर लेते हैं दोस्तों अप्लाई डेट, ये फॉर्म कब तक आने की संभावनाएं हैं। तो दोस्तों, ये वैसे तो फॉर्म अप्रैल के महीने में आने थे, लेकिन पंजाब में चुनाव हुए, शेड्यूल थोड़ा सा फेरबदल हुआ, नई सरकार आई, नया सीएम बना, तो शेड्यूल भी नए तरीके से जारी हुआ है। तो अभी ये संभावना है कि ये जो वैकेंसियां हैं आपको मई या जून के महीने में देखने को मिलेंगी दोस्तों, ठीक है। बात करते हैं दोस्तों एज क्राइटेरिया की, एज लिमिट क्या रहेगी Punjab Police Constable के लिए। तो दोस्तों एज आपकी मिनिमम 18, मैक्सिमम 28 साल होनी चाहिए अगर आप जनरल कैटेगरी से बिलोंग करते हैं। और दोस्तों ये जो एज है आपकी 1/1/2022 को काउंट होगी, यानी 1 जनवरी 2022 की आपकी उम्र 18 से 28 साल के बीच में होनी चाहिए। जनरल कैटेगरी अगर आप Punjab Police Constable के लिए अप्लाई करना चाहते हैं। जो अदर कैटेगरीज हैं उनको जो छूट मिलती है वो रूल के अकॉर्डिंग मिलेगी दोस्तों, ठीक है। बात कर लेते हैं एजुकेशन क्वालिफिकेशन की। तो दोस्तों Punjab Police Constable के लिए आपकी जो क्वालिफिकेशन है वो ट्वेल्थ पास होनी चाहिए विद मिनिमम दोस्तों 60% मार्क, यानी बारहवीं में आपके कम से कम 60% अंक होने चाहिए जनरल कैटेगरी। ओबीसी एससी एसटी में दोस्तों 55% शायद इसमें मांगा गया है, जनरल कैटेगरी का कंफर्म है ट्वेल्थ विद 60%। और इसमें दोस्तों एक और डिजायर की गई है कि आपको पंजाबी भाषा की नॉलेज होना जरूरी है। पंजाबी भाषा कहने का मतलब यह है कि आपके पास टेंथ स्टैंडर्ड में, दसवीं क्लास में आपके पास पंजाबी का होना जरूरी है या आपको पंजाबी भाषा का ज्ञान होना जरूरी है। तो एजुकेशन क्वालिफिकेशन बहुत ज्यादा जरूरी है। बहुत सारे बच्चे कहेंगे जी ट्वेल्थ तो हम हैं, 60% अंक भी हैं, लेकिन क्या आपके पास दसवीं में पंजाबी थी? जैसे हम दसवीं करते हैं तो आपके पास संस्कृत होती है, ड्राइंग होती है, इसी प्रकार आपके पास अगर आप Punjab Police के लिए अप्लाई करना चाहते हैं तो दसवीं में पंजाबी का होना जरूरी है। बात कर लेते हैं दोस्तों Selection Process की। तो Selection Process दो इवेंट से होकर गुजरता है। एक आपका या तो ऑनलाइन या फिर ओएमआर बेस टेस्ट होता है दोस्तों। ये टेस्ट आपका दो घंटे का होता है, 100 नंबर का दोस्तों, ठीक है। इसके बाद जो बच्चे रिटन एग्जाम को पास करते हैं उनको बुलाया जाता है फिजिकल और पीईटी के लिए, और इसके बाद लगाई जाती है दोस्तों फाइनल लिस्ट दोस्तों, ठीक है। तो ये इसका Selection Process है। हाइट की बात करें तो 5 फुट 7 इंच यहाँ पे मेल के लिए है दोस्तों, ठीक है। वो हम अगली वीडियो में आपको बता देंगे जब डिटेल आपको बताया जाएगा Selection Process, रिटन एग्जाम कितने नंबर का होगा, ठीक है, फिजिकल में क्या-क्या करवाया जाएगा, वो सारी चीजें आपको अगली वीडियो में मिलेंगी। अभी के लिए बड़ी खुशखबरी ये है, Punjab Police में कांस्टेबलों के पदों पर 10,000 प्लस पद आपका इंतजार कर रहे हैं। अगर आपका भी सपना है पुलिस में जाने का और अगर आप पंजाब से बिलोंग करते हैं या आपके पास दसवीं में पंजाबी थी और आपको पुलिस की जॉब अच्छी लगती है तो आप इस फॉर्म के लिए अप्लाई कर सकते हैं। बहुत सारे बच्चे कमेंट करेंगे कि अदर स्टेट के क्या अप्लाई कर सकते हैं, बिल्कुल कर सकते हैं जनरल कैटेगरी के तहत दोस्तों, बशर्ते आपके पास पंजाबी का होना जरूरी है, ठीक है। पंजाबी नहीं है तो आपको सिलेक्शन से वैसे ही बाहर कर दिया जाएगा, ठीक है। तो ये सारी चीजें हमने यहाँ पे डिस्कस की है। पद कितने हैं, फॉर्म अब मई जून में आने की संभावना है, age criteria, eligibility, selection process. अगली वीडियो में आपको डिटेल बताया जाएगा, रिटन एग्जाम कितने नंबर का रहेगा, क्या सिलेबस पूछा जाएगा और फिजिकल में क्या-क्या आपके पास Eligibility होनी चाहिए दोस्तों, ठीक है। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें हमारे साथ जुड़े रहने के लिए, और Telegram Channel पे ज्वाइन करें जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। धन्यवाद।